मैंने डोसा बनाने की बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, आपने भी देखी होगी, लेकिन किसी ने ऐसा नहीं बताया कि बैटर को हम घुमाते हैं तब ये चिपक क्यों जाता है। सब कुछ सही करने के बाद, सारी वीडियो बराबर देखने के बाद फिर भी हमारा डोसा सही नहीं बनता, ऐसा क्यों? लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारी ट्रिक्स और टिप्स बताऊंगा ताकि आपका डोसा परफेक्ट बने। हमने जो ये सूजी का क्रिस्पी डोसा बनाया ना, मैं आपको बताता हूँ ये कितना क्रिस्पी है। आप देखिएगा, ये देखिए, क्रिस्पीनेस की आवाज़ आ रही है आपको? ये है हमारा डोसा। इसकी खास बात यह है कि ये सिर्फ 15 मिनट में तैयार हो जाता है, है ना शानदार? तो चलिए वीडियो शुरू कर देते हैं। सबसे पहले आप एक मिक्सचर ले लीजिए और उसके अंदर डालिए सूजी। एक बाउल सूजी अगर आप डालेंगे तो 6 से 7 डोसे बनेंगे। मैंने 2 बाउल इसके अंदर डाली है। उसके बाद फ्लेवर और कलर के लिए हमें इसमें डालना है बेसन। अगर आपने एक बाउल सूजी ली है ना तो उसमें एक बड़ा चम्मच बेसन ही जाएगा, और 2 ली है तो 2। वैसे ही आटा भी आपको 2 बड़े चम्मच डालने हैं अगर आपने 2 बाउल सूजी ली है तो। आटा डालना ज़रूरी है, ये Gehu ka Atta है, इससे आपकी डोसे के अंदर काफ़ी अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी। अब इन सब को आप अच्छे से पीस लीजिए। वैसे तो बेसन और आटा एकदम फाइन पीसा हुआ होता है, लेकिन सूजी थोड़ी सी मोटी होती है। आपको बस इन सब को साथ घुमा के उसी सूजी को बारीक करना है, एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है। उसके बाद आप इसमें डालिए दही। ध्यान रखने की ये बात है कि दही खट्टा आपका नहीं होना चाहिए। यहाँ पे भी आपका वही फॉर्मूला लगेगा, 1 कप सूजी ली है तो 1 कप ही दही डालना है, 2 कप ली है तो 2 कप डालना है। इन सबको अब आप अच्छे से मिक्स करिए और इसमें लम्स मत आने दीजिए। बस पूरी तरीके से जब ये मिल जाएगा ना, तब ये एक बैटर की तरह लगेगा। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर कवर लगाना है और इसे छोड़ना है 10 मिनट के लिए। सूजी हमारी जब तक फूल रही है ना, जब तक हम आलू का मसाला आपको बता देते हैं। आप एक कढ़ाई के अंदर डालिए पहले थोड़ा सा तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए तड़का लगा दीजिए इसके अंदर चने की दाल और राई का। अब इंतज़ार करिए राई के चटकने का। जैसे ही राई चटक जाए डालिए इसके अंदर करी पत्ता। ये आपके मसाले को बहुत अच्छा फ्लेवर देगा। इन करी पत्तों के साथ साथ आपको इसके अंदर चॉप करी हुई ग्रीन चिली, चॉप किया हुआ जिंजर और स्लाइस किया हुआ अनियन भी ऐड करना है। अभी रुकना नहीं है आपको, इसके साथ साथ मसाले भी ऐड कर देने हैं। आप डालेंगे Haldi Powder, रेड चिली का पाउडर और नमक, बस। अब इन प्याज को चलाते हुए आपको पकाना है, पूरी तरीके से नहीं पकाना, जिसे हम ट्रांसलूसेंट कहते हैं ना, बस वैसा ही करना है। ऐसा प्याज होने में सिर्फ 1 से 1.5 मिनट लगेगा। उसके बाद आपको इसमें डालना है आलू। इन आलूओं को पहले मैंने बॉईल किया था, फिर छोटे-छोटे पीसेस में चॉप किया, उसके बाद डाला है और ऊपर से डाला है ढेर सारा धनिया।
अब आप थोड़ी सी मेहनत कर लीजिए, गैस की फ्लेम को करिए थोड़ा सा हाई पे और इन सबको अच्छे से मिक्स करिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद आपका मसाला तो हो गया एकदम रेडी। अब मैं आपको वाइट चटनी बता देता हूँ। कौन सी वाली वाइट चटनी? कोकोनट वाली, वो भी ड्राई कोकोनट से। ड्राई कोकोनट के मैंने छोटे छोटे पीसेस किए थे, उसके बाद उसे सोक करने के लिए छोड़ा था गर्म पानी में, वो भी आधे घंटे के लिए। आधे घंटे बाद एक मिक्सचर में मैंने वही कोकोनट को डाल दिया, साथ में उसका थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है, ताकि जब हम इसे पीसेंगे ना तब ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी हमें। ड्राई कोकोनट को जब हम गर्म पानी में सोक करते हैं ना तब वो सॉफ्ट हो जाता है, फिर जब हम पीसते हैं तब वो आसानी से इस तरीके का हो जाता है। आपका कोकोनट जब अच्छे से पिस जाए ना, उसके बाद आप इसमें ग्रीन चिलीज और जिंजर ऐड कर दीजिए, साथ ही साथ इसके टेस्ट को बैलेंस करने के लिए नमक। अब ऐड करिए इसके अंदर थोड़ा सा पानी, जो कोकोनट का बचा हुआ था ना वो भी ऐड कर सकते हैं, अगर नहीं है तो एक्स्ट्रा कर लीजिए। फिर बस पीसना ही है आपको इसे। पीसने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। अब बारी है इसमें तड़का लगाने की। तड़का लगाने के लिए आप एक पैन के अंदर थोड़ा सा तेल डालिए। तेल आपका जैसे ही गर्म हो जाए ना तब आप इसमें डालिए चने की दाल और राई। आलू का जो तड़का है ना और ये चटनी का तड़का है, दोनों ऑलमोस्ट सेम ही है। कई जगह तो इसके अंदर हींग का प्रयोग होता है और कई जगह नहीं होता है। अगर आपकी भी इच्छा है ना थोड़ी सी हींग डालनी तो आप डाल सकते हैं। उसके बाद इसमें डालिए होल रेड चिली और गैस को कर दीजिए बंद। फिर आपको इस तड़के को इस चटनी के ऊपर डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये तो हो गई आपकी चटनी की रेसिपी। अब चलते हैं और डोसा बना लेते हैं, क्योंकि उसको भी 10 मिनट तो हो ही चुके हैं। डोसे के बैटर का जब आप कवर हटाएंगे, जब आप देखेंगे सूजी ने तो अपनी सुजाई ली है। I mean सूजी ने दही का सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है और काफ़ी ड्राई हो गई है। अभी आपको इसमें पानी नहीं डालना है, अभी आपको इसमें डालना है नमक। और नमक के साथ साथ ये देखिए ये क्या है, इसे कहते हैं Baking Soda. आप एक पेपर और एक पैन ले लीजिए और उसमें नोट लिख लीजिए, मैं इस Baking Soda को जब ही डालूंगा जब इसे मैं 10 मिनट से पहले यूज़ करूंगा या फिर 10 मिनट तक। अगर इससे ज़्यादा टाइम के बाद आपने यूज़ किया ना फिर इसे, तब डोसा नहीं बनेगा, तब बनेगा उत्तपम, क्योंकि फिर इसके अंदर फर्मेंटेशन होने लग जाएगा और ये फ्लफी हो जाएगा। मैंने इसके अंदर डाला था एक चौथाई टीस्पून Baking Soda और एक ग्लास पानी। पानी ज़रूरी नहीं है कि एक ग्लास ही लगे, कम भी लग सकता है या फिर ज़्यादा भी लग सकता है। इस बैटर को आपको बहुत अच्छी तरीके से फेंटना है, तभी आपका डोसा एकदम क्रिस्पी बनेगा। इसको फेंटने में तकरीबन 3 से 4 मिनट लगेंगे और इसे जब फेंटते फेंटते 2 से 3 मिनट हो जाएंगे ना, तब इसके अंदर बबल्स आने लगेंगे। इसका मतलब होता है Baking Soda की वजह से इसके अंदर फर्मेंटेशन चालू हो चुका है और हवा भरने लग गई है। लेकिन आपको ऐसा होने नहीं देना है। ये देखिए ऐसे बबल्स आने लग जाएंगे आपके बैटर में। आप इसे लगातार चलाते रहिए जिससे इसकी हवा ऊपर आ जाए और सारा फर्मेंटेशन रुक जाए।
थोड़ी देर मेहनत करने के बाद आपको सफलता मिल जाएगी और आपका बैटर रेडी हो जाएगा। ये है उसकी कंसिस्टेंसी। बस इतना ही है इस रेसिपी में। अब हम तवा गरम कर लेते हैं डोसा बनाने के लिए। यहाँ तक तो आपने एकदम परफेक्टली काम कर लिया होगा, लेकिन तवा सेट करना उससे भी बड़ा काम है। आप डोसे वाले तवे को गैस पे रखिए, तेल डालिए और प्याज से उसके ऊपर रगड़िए। इस बीच फ्लेम जो है ना, वो आपको एकदम लो पे रखनी है। ऐसा करने से एक लेयर बन जाती है तवे के ऊपर, जिससे आपका तवा चिपकता नहीं है। तवा तो यहाँ पे सेट हो गया, लेकिन दूसरा खेल होता है टेम्परेचर का। अगर वो भी सेट नहीं हुआ ना, तो इसी तरीके से आपका डोसा खराब हो जाएगा। मैंने तवे को ज़्यादा गर्म कर दिया था, अब देखिए सारा बैटर ही चिपक गया है और सारा निकल ही गया है और मेरी मेहनत भी खराब हो गई है। अब मैं आपको एकदम सही तरीका बताता हूँ टेम्परेचर सेट करने का। पहले तो आप तवे को गर्म कर लीजिए, उसके बाद छींटा डाल के चेक करिए तवा कितना गर्म है। तवा गर्म है, फिर पानी डालिए और इसे अच्छे से घुमा के तवे को साफ कर दीजिए। ऐसा करने से तवे का नीचे वाला जो पार्ट है ना, वो तो गर्म रहेगा, लेकिन ऊपर वाला नॉर्मल हो जाएगा। बस उसी टाइम आप इसके अंदर बैटर डालिए और इसे एक ही साइड में हल्के हाथ से गोल घुमाइए। एक ही दिन में और पहली बार में तो आपका डोसा एकदम परफेक्ट नहीं बनेगा, लेकिन कोशिश करिए, जरूर बनेगा एकदम परफेक्ट। मैंने आपको पहले भी बताया था, कोशिश करने वाले की हार नहीं होती और हमने तो हारना कभी सीखा ही नहीं है। पहले तो आपकी फ्लेम का टेम्परेचर हाई पे रहेगा, लेकिन एक बार जब आपने बैटर डाल दिया तब एकदम लो पे कर दीजिए। उसके बाद जब इस बैटर का पानी सूख जाए ना, तब आप इसमें तेल लगाइए चारों तरफ और इसे पूरी तरीके से घुमाइए तेल को। फिर इसे लो फ्लेम पे छोड़ दीजिए। तीन से चार मिनट जब इसे हो जाएंगे ना पकते पकते, तब आप देखेंगे इसमें कलर आना शुरू हो चुका है। उसी टाइम पे आपको इसके अंदर डालना पड़ेगा मसाला, जो कि हमने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बना लिया था। मसाले को 10 से 15 सेकंड के लिए गर्म होने दीजिए। बस आखिरी काम बाकी है अब इसे रोल करने का। ये लीजिए, हो गया आपका डोसा भी रोल। कैसी लगी आपको ये 15 मिनट वाली रेसिपी? चटनी और आलू का मसाला तो आपने सीख लिया, सांभर की रेसिपी सीखनी है तो लेफ्ट में और राइट में रवा डोसा की।